नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पर डेली गवर्नमेंट जॉब की जानकारी यही से रिलेटेड अपडेट मिलती रहती है। तो फ्रेंड आज हम लोग Oil India Limited की तरफ से बात करेंगे और काफ़ी गुड न्यूज़ इसमें निकल के सामने आ रहा है। तो फ्रेंड आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा ताकि सारी जानकारी आपको मिल सके। चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि ऐसी ही अपडेट आपको हमारे चैनल द्वारा बिल्कुल फ्री में मिलती रहे। तो फ्रेंड हम लोग देखते हैं इसमें जो है, इसमें आईटीआई वाले बच्चे जो है खासतौर पर काफ़ी ज़्यादा पोस्ट इसमें बहाली आ चुकी है। तो आप लोग इसमें फॉर्म को फिलअप करना मत भूलिएगा, आपसे यही कहना चाहूँगा। तो फ्रेंड बात की जाए तो ये परमानेंट जॉब है और बात की जाए तो ये ऑल इंडिया के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ना कि सिर्फ जो है एक से दो राज्य के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं। तो मैं इसमें आपको जो है जो सिलेबस है वो सारा मैं मेंशन करूँगा, बताऊँगा और इसमें जो है एग्जाम जो है होगा ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा, ये सारा जो है इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। बस आप लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पर जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड फाइनली बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा जो है प्रोडक्शन एलपीजी देख सकते हैं, फील्ड हेडक्वार्टर्स आप देख सकते हैं, इसमें जो है दिया गया है असम ऑयल करके जो है असम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, मिजोरम और कोलकाता, और देख सकते हैं गुवाहाटी, नोएडा, और यहाँ पे जो है पूरी तरह से बताया गया है कि कहाँ कहाँ पे इसका जो है इसका हेडक्वार्टर है, ऑफिस है, तो ये सब इसमें बताया गया। मेन मैं बात करूँगा इसका जो है आप देख सकते हैं इसका ग्रेड पे जो रहेगा वो थर्ड पे रहेगा। यहाँ पर आप देख देख सकते हैं पे स्केल जो है दिया गया है छब्बीस हज़ार छः सौ से लेकर नब्बे हज़ार तक आपका पे स्केल होने वाला है, मतलब रहने वाला है। और बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ट्रेड आईटीआई वाले जो बच्चे हैं उनके लिए जो दिया गया है, तो ये देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे जो दिया गया है trade certificate in electrician trade from government recognised board must have passed, मतलब जो है must have passed high school, मतलब दस पास होना चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं इसमें जो सीट दिया गया है वो थर्टी एट दिया गया है। यहाँ पे जो इलेक्ट्रीशियन की सीट रहने वाली है वो अड़तीस सीट रहने वाली, एस सी की जो है दो सीट रहेगी, एस टी की चार रहेगी, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की दस रहेगी, ईडब्ल्यूएस की तीन रहेगी, यूआर जो यूआर के जो बच्चे हैं उनके लिए उन्नीस सीट रहने वाली है। और उसके बाद बात की जाए इलेक्ट फीटर के जो बच्चे हैं, यहाँ पे फीटर देख सकते हैं, फीटर के जो बच्चे हैं उनके लिए जो है फीटर ट्रेड होना चाहिए, ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए, हाई स्कूल से होना चाहिए। और जो है यहाँ आप देख सकते हैं recognised institute must have passed class ten from a government recognised board, यहाँ मतलब जो भी यहाँ आप देख सकते हैं कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। और सीट की बात की जाए तो काफ़ी ज़्यादा इसमें सीट है, एक सौ चौवालीस सीट है। एस सी का आप देख सकते हैं दस सीट है, एस टी की सत्रह है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की जो है अड़तीस है, ईडब्ल्यूएस की चौदह है, यूआर के जो बच्चे हैं जनरल के उनके लिए सिक्सटी फाइव मतलब पैंसठ पोस्ट, मतलब इसके बात करें तो पैंसठ सीट है इसमें। तो ऐसे में बात की जाए तो इसमें जो है एक सौ चौवालीस सीटें हैं फिटर में। और उसके बाद बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोटर, ये मैकेनिक मोटर व्हीकल ट्रेड से जो है इसमें बयालीस सीट रहने वाली है। एससी की तीन, एसटी के पाँच और ओबीसी की नॉन क्रीमी लेयर की इलेवेंथ, ईडब्ल्यूएस की चार, यूआर के उन्नीस रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं ऐसे में टोटल में बयालीस सीट रहने वाली है। तो इसमें भी कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं ट्रेड सर्टिफिकेट जो है मशीनिस्ट जो ट्रेड के बच्चे हैं उनके लिए तेरह सीटें हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल एक, एस टी एक, सॉरी एस सी एक, एस टी एक, जनरल की सात और ओ बी सी की तीन, ई डब्ल्यू एस की वन। तो ऐसे में जो है तेरह सीट इसमें भी है। उसके बाद देख सकते हैं आप मैकेनिक डीजल ट्रेड से जो है इसमें सत्तानवे मतलब सत्तानवे सीटें, काफ़ी ज़्यादा सीटें हैं इसमें। एस सी की सात, एस टी की इलेवेंथ मतलब ग्यारह, ओ बी सी की छब्बीस, ई डब्ल्यू एस की नौ, यू आर बात की जाए तो इसमें चौवालीस सीटें, ऐसे में सत्तानवे मतलब सत्तानवे पोस्ट सीट हैं इसमें। उसके बाद बात की जाए तो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के बच्चे जो हैं उसमें आप देख सकते हैं कोई एक्सपीरियंस इसमें भी नहीं मांगा गया है। इसमें भी आपके पास सर्टिफिकेट प्लस हाई स्कूल होना चाहिए। और बात की जाए तो इसमें जो सीटें हैं वो चालीस सीटें हैं। एस सी की तीन, एस टी की चार, O B C non creamy layer की जो है दस, ई डब्ल्यू एस की चार, यू आर की उन्नीस। ऐसे में आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सीटें निकाली गई है Oil India Limited की तरफ से। और बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट जिनके पास है उनके लिए आठ सीटें निकाली गई हैं। इसमें देख सकते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन में। उसके बाद टर्नर ट्रेड के जो बच्चे हैं उनके लिए चार सीटें निकाली गई हैं। बात की जाए ड्राफ्टमैन सिविल ट्रेड के लिए आठ सीटें हैं। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक ट्रेड के लिए बात की जाए तो इक्यासी सीटें मतलब इक्यासी सीटें हैं। एस सी की पाँच है, एस टी की नौ, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए इक्कीस, इक्कीस है और ईडब्ल्यूएस की आठ और यूआर के लिए जो है अड़तीस। ऐसे में बात की जाए तो इक्यासी सीट है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए। फिर बात की जाए तो ten plus two physics chemistry and mathematics के लिए चौवालीस सीटें दी गई हैं। तो जो भी स्टूडेंट हाई इंटर जो किए हुए हैं टेन प्लस टू मतलब बात की जाए तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से, वो भी जो है इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इनके लिए जो रहेगा वो चौवालीस सीटें हैं, काफ़ी ज़्यादा सीटें इनके लिए भी दी गई हैं। सर्वेयर ट्रेड के लिए पाँच सीटें दी गई हैं। और बात की जाए तो वेल्डर ट्रेड के लिए इनके लिए छः सीटें दी गई हैं। और बात की जाए तो जो है I T E S M के लिए जो दिया गया है वो पाँच सीटें दी गई हैं। तो ये आप देख सकते हैं पूरी तरह से मेंशन किया गया है। फिर बात की जाए तो इसमें जो जो एज लिमिट की बात है तो वो जब आपको जो एज लिमिट दी जाएगी एस सी एस टी की पाँच साल, O B C non creamy layer की तीन साल की। तो ऐसे में जो है आप देख सकते हैं पूरी तरह से मेंशन किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल के लिए जो है अठारह से तीस ईयर्स रहने वाला है, O B C S C S T के लिए जो है पैंतीस ईयर्स रहने वाला है, O B C non creamy layer की तैंतीस ईयर्स। तो आप देख सकते हैं पूरी तरह से इसमें मेंशन किया गया है, सभी कुछ इसमें बताया गया है। तो आप लोग इसको अच्छे से देख लीजिए। और जो आपका एग्जाम जो होने वाला है वो सीबीटी एग्जाम होगा, आप देख सकते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तो जिसमें आप देख सकते हैं पूरी तरह से इसमें समझाया गया, सब कुछ इसमें बताया गया है। और बात की जाए तो इसमें जो है क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन को भी मेंशन किया गया है, कैसे क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, किस में आने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परसेंटेज के हिसाब से जो क्वेश्चन आने वाले हैं, English language and general knowledge awareness and जो है क्वेश्चन Oil India Limited की तरफ से जो है बीस क्वेश्चन रहेंगे। रीजनिंग बात की जाए तो न्यूमेरिकल मेंटल एबिलिटी इसमें बीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। उसके बाद बात की जाए तो रिलेवेंट टेक्निकल ट्रेड से जो नॉलेज वाला जो रहेगा, जैसे जो, जो भी ट्रेड से जो भी स्टूडेंट है उनके लिए साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ऐसे में आप देख सकते हैं यहाँ पे कुल हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से इसमें मेंशन किया गया है। जो आपको जो समय दे दिया जाएगा वो टू घंटे का दिया जाएगा, मतलब दो घंटे के लिए इसमें जो है आपको समय दिया जाएगा, मतलब सौ क्वेश्चन आपको करने के लिए एक सौ बीस मिनट आपको मिलेंगे इसमें। तो काफ़ी ज़्यादा समय आपको इसमें मिलने वाले हैं। और बात की जाए तो यहाँ पे जो है कुछ गाइडलाइंस दिए गए हैं, आप इसको देख सकते हैं। और जो ना समझ में आए तो आप हमारे पास कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे जो है कास्ट सर्टिफिकेट से रिलेटेड भी है, तो जो भी स्टूडेंट ओबीसी एससी एसटी से बिलोंग करते हैं वो अपना कास्ट सर्टिफिकेट इसमें फिलअप कर सकते हैं। पूरी तरह से यहाँ पे सब कुछ मेंशन किया गया है। तो ये था friend in Oil India Limited की तरफ से जानकारी। और इसमें आप लोग फॉर्म को फिलअप करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे बात की जाए फ्रेंड तो यहाँ पे how to apply आप देख सकते हैं। अप्लाई आपको कैसे करना है आप देख सकते हैं। यहाँ पे मेन वेबसाइट पे जाके यहाँ से अप्लाई करना है। चौबीस आठ दो हज़ार इक्कीस सात बजे से स्टार्ट है, तेईस नौ दो हज़ार इक्कीस तक इसका फॉर्म फिलअप होगा। तो आप देख सकते हैं ये लास्ट डेट भी इसमें मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे पूरी तरह से सब कुछ मेंशन कर दिया गया है। और इस पीडीएफ को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ें। टेलीग्राम चैनल पे आपको ये पीडीएफ पीडीएफ अवेलेबल की गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ बात की जाए तो यहाँ पे जो है आपको फीस पे पे करने के लिए जो है यहाँ पे दिया गया है। फीस पे आपको जो है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपया रहने वाला है। और बात की जाए जो अदर जो एस सी एस टी के हैं तो उनके लिए शायद इसमें कोई भी फीस नहीं मेंशन किया गया, मतलब इसमें फ़ीस उनको नहीं देना होगा। तो ये सब जो है आप देख लीजिएगा और अच्छे से फॉर्म फिलअप करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी अपडेट हमारे चैनल के द्वारा मिलती रहे। So thanks for watching and bye bye.